भर्वा शिम्ला मिर्च बनाने के लिए हमें चाहिए धाई सो ग्राम या चार से पांच मद्यम शिम्ला मिर्च 125 ग्राम टमाटर कटे हुए धाई सो ग्राम आलू उबले हुए नमक अपने स्वादा अनुसार एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच गर्मसाला पाउडर 3-4 चोटा चम्मच धनिया पाउडर 1-4 चम्मच सौफ पाउडर 3-4 चम्मच जीरा 1-4 चम्मच हल्दी पाउडर और 1.5 बड़ा चम्मच तेल शिम्या मिर्च का उपरी भाग काटकर अंदर से बीज निकाल ले उबले हुए आलू को मसल कर अलग रख ले अब एक लिटर के बर्तन में तेल डाल कर 100% पावर पर डेड़ मिनट तक के लिए माइक्रोवेव करें फिर जीरा डाल कर 100% पावर पर 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव करें अब इसमें कटे हुए डमाटर, नमक वा हल्दी पावडर डाल कर 100% पावर पर 2 मिनट तक के लिए फिर से माइक्रोवेव करें और अब आलू, लाल मिर्श पावडर, गर्मसाला पावडर, धनिया पावडर वा सौफ पावडर डाल कर अच्छी तरह मिला लें और 100% पावर पर 3 मिनट तक के लिए माइक्रोवेव करें 5-10 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ दे आलू के मिश्रण को अब शिमला मिर्श में भर कर एक लिटर के बर्तम में डालें उपर से थोड़ा सा तेल लगा कर धक कर 100% पावर पर 7 मिनट तक के लिए माइक्रोवेव करें इसे 5 मिनट ठंडा कर रखे और फिर गर्म गर्म परोसे